आज फिर pension लाभार्थियों के लिए सबसे बड़ी खबर लेकर हाजिर हो चुके हैं। अगर आप एक pension लाभार्थी हैं तो आप yojana online for you channel पर बने रहेगा। इस वीडियो को आप अंत तक देखते रहेगा। आपको बता दें कि 30 नवंबर 2023 के बाद काफ़ी ऐसे pension लाभार्थी हैं जो pension से वंचित रह जाएंगे। जी हाँ, pension से वंचित हो जाएंगे, यानी कि उनकी pension बंद कर दी जाएगी। अब यह कौन-कौन से pension लाभार्थी है और सरकार क्यों उनकी pension बंद करने जा रही है, उसके बारे में हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं। चाहे आप जो भी pension का लाभ लेते हैं, चाहे वह वृद्धावस्था pension हो, दिव्यांग pension हो या फिर वह विधवा ही pension क्यों ना हो, सभी pension लाभार्थियों के लिए यह सबसे बड़ी और ज़रूरी खबर है। अब यह pension क्यों बंद की जा रही है उसके बारे में भी हम आपको डिटेल वाइज जानकारी देंगे। अगर आप भी ऐसी गलती कर रहे हैं तो आप बिल्कुल भी ऐसी गलती ना करें, अन्यथा आपको भी झटका लग सकता है और आपकी pension तो बंद होगी ही, बल्कि ऊपर से आपको जुर्माना भी देना पड़ सकता है। चलिए वीडियो शुरू करते हैं और आपको तमाम जानकारी देते हैं। बस आपसे हमारा छोटा सा निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको तमाम जानकारी देते हैं। देखिए, समाज कल्याण विभाग की तरफ से इस बार काफ़ी pension लाभार्थियों के लिए बुरी खबर जारी कर दी है। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि हर प्रदेश सरकार द्वारा बुजुर्गों, दिव्यांगों और विधवा महिलाओं को pension दी जाती है, चाहे वह कोई सा भी राज्य क्यों ना हो, हर राज्य में pension स्कीम चलाई हुई है। दोस्तों, किसी राज्य में हर महीने pension दी जाती है तो किसी राज्य में तिमाही pension दी जाती है, लेकिन उन्हीं के बीच कुछ ऐसे लाभार्थी हैं दोस्तों जिन्होंने या फिर जिनकी वजह से काफ़ी pension लाभार्थी pension से वंचित रह जाते हैं। आपने सुना होगा कि इस बार उन व्यक्तियों की pension नहीं आई है या फिर हमारी pension नहीं आई है, आपने जरूर सुना होगा। तो दोस्तों, इसका सबसे बड़ा कारण यही है कि कुछ व्यक्ति ऐसे हैं, कुछ लाभार्थी ऐसे हैं जिनकी वजह से सही pension लाभार्थियों तक pension का जो, जिन्हें pension लाभार्थियों को pension की ज़रूरत है, पैसे की ज़रूरत है, वह pension का लाभ नहीं ले पाते हैं, उन तक pension का पैसा ही नहीं पहुंच पाता है। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा, क्योंकि सरकार की तरफ से ज़बरदस्त फैसला लिया गया है।
जिसके अंतर्गत काफ़ी pension लाभार्थियों की pension अब बंद कर दी जाएगी। अब इसमें दोस्तों काफ़ी pension लाभार्थियों के लिए यह एक बुरी खबर है, लेकिन काफ़ी pension लाभार्थियों के लिए एक खुशखबरी भी है, क्योंकि अगर ला, इन pension लाभार्थियों की pension सरकार बंद करती है तो जिन व्यक्तियों को pension की ज़रूरत है उन तक pension का पैसा पहुंच पाएगा। तो बन रहेगा, आप तमाम जानकारी इस वीडियो के माध्यम से प्राप्त कर पाएंगे। आप हमारे साथ बने रहेगा। हालांकि सरकार की तरफ से मोहलत भी दी गई है, जो लाभार्थी अपनी pension को बंद होने से बचाना चाहते हैं वह अपनी pension को बचा भी सकते हैं। हालांकि यह बहुत ही कम pension लाभार्थियों को मौका मिलेगा। अब यह किन किन pension लाभार्थियों को मौका मिलेगा या फिर सरकार मौका देगी उसके बारे में भी बताएंगे, तो बन रहेगा। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। देखिए, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि चाहे कोई सा भी राज्य क्यों ना हो, हर राज्य में काफ़ी ऐसे pension लाभार्थी होते हैं जो गलत तरीके से pension को प्राप्त करने की कोशिश करते हैं या फिर वह pension गलत तरीके से ले रहे होते हैं। लेकिन दोस्तों, अब हर राज्य सरकारों द्वारा pension नियमों में बदलाव किया है, इसलिए जो भी गैर तरीके से या फिर गलत तरीके से pension का लाभ ले रहे हैं अब उनको ज़बरदस्त झटका लगने जा रहा है, क्योंकि सरकार ने अब फैसला कर लिया है कि उन सभी pension लाभार्थियों की pension बंद कर दी जाए। हालांकि काफ़ी ऐसे लाभार्थी हैं जिनकी pension ऑलरेडी बंद हो चुकी है, पहले से ही बंद कर दी गई है। अब दोस्तों देखिए, क्योंकि कोई भी व्यक्ति अगर गलत तरीके से pension लेते हैं, चाहे वे बुजुर्ग हों यानी कि चाहे हम दोस्तों आपको ये बताएंगे कि सरकार या pension किस प्रकार से बंद कर रही है, गलत तरीका किस प्रकार से है, ताकि आप भी जान पाए। अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो आप ऐसा करना बंद कर दें। अब देखिए दोस्तों, काफ़ी ऐसे केस मिले हैं जिसमें देखिए, अगर लाभार्थी की उम्र 50 साल है तो उन्होंने क्या किया हुआ है, उन्होंने 60 साल के फर्जी डॉक्यूमेंट्स बनवाकर यह pension का लाभ ले रहे हैं। या फिर जो महिलाएं विधवा नहीं है लेकिन वह फिर भी विधवा महिला की pension प्राप्त कर रहे हैं, ठीक है, ऐसे pension लाभार्थियों की pension बंद की जा रही है। या फिर जो व्यक्ति दिव्यांग ही नहीं है और उन्होंने फर्जी तरीके से दिव्यांग सर्टिफिकेट बनवाया हुआ है और वह उसके जरिए pension ले रहे हैं, ऐसे pension लाभार्थियों की pension बंद की जाएगी और साथ ही साथ उन पर कार्रवाई भी हो सकती है और उन पर सरकार जुर्माना भी लगा सकती है। अगर आप में से कोई भी व्यक्ति ऐसी गलती कर रहा है तो आप अभी से ऐसा करना बंद कर दें, नहीं तो सरकार आप पर जुर्माना लगा सकती है और फिर कानूनी कार्रवाई भी आप पर हो सकती है। अब देखिए, सरकार सभी pension लाभार्थियों का सत्यापन कर रही है। जो लाभार्थी पात्र होंगे केवल उन्हीं को pension का लाभ दिया जाएगा। 30 नवंबर के बाद वह pension लाभार्थी pension नहीं ले पाएंगे जो गलत तरीके से pension का लाभ ले रहे हैं। हालांकि काफ़ी लाभार्थियों की pension पहले से ही सरकार ने बंद कर दी है और जो बचे हुए हैं वह 30 नवंबर के बाद pension का लाभ नहीं ले पाएंगे, उन सभी की pension को बंद कर दिया जाएगा। अब दोस्तों, किन pension लाभार्थियों को pension बचाने का मौका दिया गया है उसके बारे में भी हम आपको बता देते हैं। अब देखिए, आपका जो भी राज्य है आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा, क्योंकि हर राज्य सरकारों द्वारा अलग-अलग pension योजना चलाई हुई है और अलग-अलग ही लाभ भी दिया जाता है। हालांकि जिन व्यक्तियों की pension रुकी हुई है या फिर pension के लिए अप्लाई किया हुआ है और उनकी pension अब तक नहीं बनी है, तो वह pension लाभार्थी जल्द से जल्द अपनी pension में करेक्शन करा लें। हो सकता है कि उनकी उनके फार्म में कोई गलती हो, नाम में गलती हो, एड्रेस में गलती हो या फिर नेम की स्पेलिंग में गलती हो, किसी भी प्रकार की गलती हो सकती है। या फिर वह लगातार pension का लाभ ले रहे हैं लेकिन एक दो pension उन्हें नहीं मिल पाई है, तो उन्हें क्या कराना है, उन्हें केवाईसी करानी है, अपनी pension की केवाईसी करानी है और साथ ही साथ अपने अकाउंट की सीडिंग भी करानी है, क्योंकि अगर सरकार के पास आपका डेटा ही नहीं होगा तो आप pension का लाभ नहीं ले पाएंगे। या फिर आपने अपनी pension से आधार कार्ड लिंक नहीं कराया है या फिर अपने अपने अकाउंट की, बैंक अकाउंट की आधार सीडिंग नहीं कराई है, तब भी आप pension का लाभ नहीं ले पाएंगे। तो आप जल्द से जल्द यह कार्य कर लें तो आपकी pension आप तक पहुंचती रहेगी, आपको pension का लाभ मिलता रहेगा। तो ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। I hope आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। आपसे हम निवेदन करेंगे कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। चाहे आपकी वृद्धावस्था pension हो, divyang pension हो या फिर vidhwa pension हो, आपको pension मिली है या फिर नहीं, आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।